नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं फोकस Study With Abhi में। आज से हम लोग जो है भारत का इतिहास स्टार्ट करने वाले हैं। हमारा फर्स्ट लेक्चर होगा इतिहास के ऊपर। आज से पहले मैंने भी कोई लेक्चर इसके ऊपर नहीं बनाई है, तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा कि ये जो मैंने वे से मैंने एक्सप्लेन किया है ये सही है या फिर मैंने काफ़ी ज़्यादा डिटेल डिस्कशन कर दिया। बस आपको पॉइंट टू पॉइंट पढ़ना है, क्योंकि एक एक लाइन आपको जो वीडियो में मिलेगी सारी जो देखिए आप जैसे देख भी सकते हो एक एक पॉइंट जो मैंने लिया है सारे एग्जामिनेशन पूछे गए क्वेश्चन है। तो उसको मैंने समझाने की कोशिश की है कि मोहम्मद कासिम जो थे वो कैसे आखिर भारत आए हैं, आक्रमण करना क्यों पड़ा, गजनी कैसे आए, तो सारी चीज़ें मैंने एक्सप्लेन की है। जो मध्यकालीन भारत से मैंने इसमें स्टार्ट किया, तो जो मध्यकालीन भारत में क्या एक्चुअली हुआ है पूरे एक हज़ार साल तक जो मुस्लिम के द्वारा जो शासन किया गया उनके रूलिंग के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो हम लोग क्या करेंगे, छोटे-छोटे वीडियो में ही सारी चीज़ें आपको एक्सप्लेन करते हुए चलेंगे। तो ये हमारा पार्ट वन है, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर सजेशन दीजिएगा। और जितने लोग भी जेई की प्रिपरेशन कर रहे हैं, एनटीपीसी या फिर सीजीएल का, तो उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। एसएससी का भी, सीपीओ का कोई पेपर हो, चाहे सीजीएल का हो, सीएचएसएल हो, एनटीपीसी आने वाला, जेई का भी पेपर होने वाला, तो उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग आज की क्लास। देखिए, भारतीय इतिहास जब भी हम लोग पढ़ते हैं तो हम लोग इसे तीन पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं। पहला तो होता है हमारा प्राचीन भारत, सेकंड होता है हमारा मध्यकालीन भारत और थर्ड जो होता है हमारा मॉडर्न इंडिया, इट मीन्स आधुनिक Bharat, ancient India, medieval India और मॉडर्न इंडिया। अभी तक आपने जितने भी एग्जामिनेशन दिए होंगे आपको भी इतना एक्सपीरियंस हो गया होगा, और मैंने भी जितने एग्जामिनेशन अभी तक देखे हैं उसमें से सबसे अधिक क्वेश्चन अगर बात कर ले वेटेज की तो मध्यकालीन भारत का होता है और मॉडर्न इंडिया, उससे भी काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और उसके बाद आपका नंबर आता है एंशिएंट इंडिया की। तो हम लोग जो भी स्टार्ट करने वाले हैं आप मध्यकालीन भारत से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। देखिए, सबसे पहले हम लोग, मैंने इसे लेने की कोशिश की है कि जो बीसी और जो एडी का जो कंसेप्ट होता है, क्योंकि देखिए बहुत सारे लोग को तो पता होगा, लेकिन मैं बेसिक से बिल्कुल कंसेप्ट मैं आपको समझा दूंगा कि इसमें क्या चीज़ है। अगर आप इतिहास को अगर समझ जाते हो ना तो आपको बिल्कुल इतना अच्छा लगेगा और इतना ईजी लगेगा इतिहास कि आप बोल लोगे नहीं कुछ। तो देखिए, आपने जैसे आपका जो डेट ऑफ बर्थ होगा, मैं मान लेता हूँ कि आपका जो डेट ऑफ बर्थ है दो हज़ार, आपका कुछ भी डेट होगा और आपका दो हज़ार आपका डेट ऑफ बर्थ होगा और अभी चल रहा है आपका दो हज़ार उन्नीस। इट मीन्स अगर आपका टाइम पीरियड पूछ लिया जाए तो दो हज़ार से दो हज़ार उन्नीस आप कैसे लिखोगे, दो हज़ार से दो हज़ार उन्नीस। तो आप क्या देख रहे होगे, ये आपका नंबर इंक्रीजिंग ऑर्डर में दो हज़ार, उसके बाद दो हज़ार एक, दो हज़ार दो, दो हज़ार तीन, उसके बाद उन्नीस, ठीक है। ये चीज़ आपने देख लिया। लेकिन आप जब प्राचीन भारत पढ़ रहे होते हो, ठीक है, जब आप प्राचीन भारत पढ़ रहे होते हो तो आप क्या देखने आपको मिलता है, पाँच सौ बीसी से सौ बीसी। अब यार यहाँ पे नंबर घट कैसे गया, ये चीज़ आपके दिमाग में बात आती है। तो इस चीज़ को हम लोग पहले समझ लेते हैं बीसी और एसी का कंसेप्ट क्या होता है। एक्चुअली यहाँ पे क्या होता है कि हम लोग एक रेफरेंस मान लेते हैं ईसा मसीह के जन्म को, ये हमारा रेफरेंस होगा, इसलिए मैंने यहाँ लिखा है जीरो और यहाँ पे मैंने जो मेंशन किया है ईसा मसीह का जन्म, ठीक है, बर्थ ऑफ जीसस क्रिस्ट का, मतलब कि ईसा मसीह के जन्म को हम लोग रेफरेंस मानेंगे और यहाँ से हम लोग सब कुछ डिसाइड करेंगे। अब देखिए किस तरह से, अभी आपका क्या चल रहा है, 2019 चल रहा है। इससे पहले क्या आया हुआ था आपका, 2000 आया होगा, मतलब 2010 भी आया है, 2009 भी आया, उस तरह से 2000 आया होगा। उससे पहले क्या आया होगा, 1000 आया होगा, उससे पहले 500 आया होगा, और उससे पहले क्या आया, 100 आया होगा, उसके बाद क्या आएगा, जीरो आएगा। जीरो इट मीन्स हम लोग क्या मान लिए कि यहाँ पे ईसा मसीह का जीरो ईयर में क्या हुआ कि ईसा मसीह का जन्म हुआ, ठीक। पीछे अब हम लोग आएंगे, जीरो से पीछे आएंगे, इसमें क्या क्या आएगा आपका, 100 आएगा, 100 के बाद क्या आएगा, 500, 500 के बाद 1000, 1000 के बाद 2000, 2000 के बाद क्या 300, 300 के बाद 400। इट मीन्स इन्फिनिटी, कोई एक निश्चित काल नहीं होगा, कोई एक अनिश्चित काल तक हम लोग ले ले रहे हैं। ये जो आपका लिमिट आ रहा है इधर से अनिश्चित काल, ठीक है, अनिश्चित काल से आ रहे हैं हम लोग इधर। तो आपको क्या देखने को मिल रहा है यहाँ पे, जब यहाँ से इस साइड जब आप देख रहे होगे hundred, five hundred, one thousand, two hundred, two thousand, two thousand उन्नीस, फिर आएगा आपका 2020, मतलब आपका नंबर जो आ रहा है आपका इंक्रीजिंग ऑर्डर में है। थोड़ा सा नॉइज़ मिलेगा क्योंकि मैं बाहर के रूम में बैठ के वीडियो बना रहा हूँ, थोड़ा एडजस्ट कीजिएगा। <clears throat> और उसके बाद आपको यहाँ से जब आप उधर से आ रहे हो अनिश्चित काल से, तो आपको नंबर क्या हो रहा है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में आपको मिल रहे हैं। हज़ार आए हैं, हज़ार के बाद पाँच सौ, पाँच सौ के बाद सौ, सौ के बाद पचास आएगा, फिर दस आएगा, फिर नौ, आठ, सात करके जीरो। इट मीन्स आपको नंबर देखने को क्या मिल रहा है यहाँ डिक्रीजिंग ऑर्डर में। तो आप समझो क्या, यहाँ मैंने क्या कहा, ये आपका रेफरेंस पॉइंट हो गया। इसे रेफरेंस पॉइंट क्या है, ईसा मसीह का जन्म, जिसे हम लोग क्या कहते हैं एडी। इट मीन्स ईसवी, ईसवी का मतलब क्या होता है, ईसा मसीह का जन्म, ईसा मसीह के जन्म के बाद का ईयर हम लोग क्या कहते हैं, एडी कहते हैं उसे। इसका फुल फॉर्म अगर देखें तो इसे हम लोग कहते हैं एनो डोमिनी। और बीसी, बीसी मतलब क्या होगा, ईसा मसीह के जन्म के पूर्व की ईयर की हम लोग बात कर रहे हैं, ईसा मसीह के जन्म के पहले। ये क्या था, ईसा मसीह का जन्म होता है, इससे पहले का जितना ईयर, ये क्या है आपका ईसा मसीह के जन्म के पहले का ईयर है, मतलब बर्थ ऑफ जीसस क्रिस्ट, मतलब बी, मतलब ईसा मसीह के जन्म बिफोर, ठीक है, बिफोर ईसा मसीह के जन्म का ये ईयर है। तो अब हम लोग एक एग्जांपल लेते हैं और समझ लेते हैं कि किस तरह से जब आप प्राचीन भारत पढ़ रहे होते हैं तो वहाँ पे नंबर का जो आप ए सी और ए डी और बी डी, बी सी का जो कंसेप्ट आप समझ जाओगे। अब देखो, जैसे कि आपको यहाँ पे देखने को मिलता है कि वन हंड्रेड बी सी से फिफ्टी बी सी, सिंपल सा हम समझते हैं कि मान लेते हैं एक एग्जांपल मैं दो, दे रहा हूँ गौतम बुद्ध का, ठीक है, गौतम बुद्ध का मैं एक आपको एग्जांपल दे रहा हूँ कि इनका जन्म हुआ था हंड्रेड बी सी में जन्म हुआ था और इनकी मृत्यु हो गई पचास बीसी। भाई ये एग्जाम्पल दिया हुआ, हालांकि इनका जन्म वन हंड्रेड बीसी में नहीं हुआ था। मैंने एक एग्जाम्पल दिया क्या कि बुद्ध का जो जन्म हुआ था, गौतम बुद्ध का जो जन्म हुआ था वन हंड्रेड बीसी में जन्म हुआ था, बर्थ ईयर, और फाइव फिफ्टी बीसी में क्या हो गया, इनका मृत्यु हो गया। इट मीन्स मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ कि बीसी का मतलब आप बीसी जैसे देखो, इसका मतलब आप क्या समझ गए, ईसा मसीह के जन्म के पहले का ईयर बात हो रहा है। इसलिए देखिए हंड्रेड से पचास नंबर डिक्रीजिंग ऑर्डर में आपको मिलेगा। इसका मतलब क्या बोला जा रहा है कि इसका मतलब ये है कि गौतम बुद्ध का जन्म, यानी यहाँ एक व्यक्ति लिख दिया है, एक व्यक्ति जिनका जन्म ईसा मसीह के जन्म के 100 साल पहले हुआ, ठीक है, कब हुआ, 100 साल पहले इनका जन्म हुआ है और 50 बीसी में इनकी देहांत हो गई, मतलब इनकी जो मृत्यु हो गई ईसा मसीह के जन्म से 50 साल पहले मृत्यु हो गई।
मतलब सिंपल सा समझ जाओ, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया 100 बीसी में इनका क्या हुआ, जन्म हुआ, और यहाँ पे आपका 50 आ रहा होगा, यहाँ पे इनकी क्या हो गई, डेथ हो गई। यहाँ पे आपका ईसा मसीह का जन्म का ईयर, मतलब इनका जन्म कितना कब हुआ, ईसा मसीह के 100 साल पहले जन्म, ईसा मसीह के जन्म लेने से 100 साल पहले इनका जन्म हुआ, और इनकी मृत्यु कब हुई, ईसा मसीह के जन्म होने से 50 साल पहले ही इनका जन्म हो गया था। तो इसका कंसेप्ट ये होता है। आई थिंक आप लोग समझ गए होंगे इसका मतलब बीसी और एडी का मतलब। ये एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट नहीं थी, लेकिन अगर आप हिस्ट्री पढ़ रहे होते हो तो आपको ये चीज़ पता होना चाहिए एसी और बीडी का कंसेप्ट। जैसे कि आप गजनी पढ़ोगे, जब गजनी का काल आप पढ़ोगे, जो उनका शासन का काल पढ़ोगे, तो आपको देखने को मिलेगा 1000 से लेकर के 1026 एडी ईस्वी तक। मतलब क्या है कि ईसा मसीह के, अब एडी मतलब मैंने क्या बताया, ईसा मसीह के जन्म के बाद का ईयर को हम लोग क्या कहते हैं, एडी से इसको रिप्रेजेंट कर रही है। देखिए one hundred AD, five hundred AD, one thousand, मतलब क्या कि गजनी का जो टाइम पीरियड चल रहा है ईसा मसीह के जन्म के कब, 1000 साल बाद, ईसा मसीह का जन्म यहाँ हुआ, उसके 1000 साल के बाद से लेकर के 1026 साल तक गजनी का टाइम पीरियड चला था। ठीक है, सिंपल सा आप अपने को यहाँ रख लो ना भाई, आपका जन्म मान ले 2000 में, मान लेते हैं कि 2000 में आपका जन्म हुआ था, दो हज़ार, टू थाउजेंड ईयर में, इसका मतलब ईसा मसीह के जन्म के कब कित, कितने बाद हुआ, ईसा मसीह का जन्म यहाँ पे हुआ, इसके मतलब कितने ईयर के बाद जन्म हुआ, तो 2000 साल के बाद आपका जन्म हुआ था। आई होप आप समझ गए होंगे। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे medieval india. देखिए यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन पूछते हैं, और अब जो आपको एक एक पॉइंट जो भी अभी नोट्स में आपको जो मिलेंगे सारे क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आए, चाहे आपके रेलवे में आए हुए होंगे, चाहे आपके SSC cgl का बात कर ले या सीपीओ का। अब ये मैंने कवर किए CGL और सीपीओ को, और रेलवे का जेई को मैं कवर कर रहा हूँ और एनटीपीसी को। तो आई थिंक अब आप समझ सकते हो कि आपका सारा एग्जामिनेशन कवर हो जाएगा। कोई भी क्वेश्चन मैंने एक एक पॉइंट आपका जो भी अब एक एक पॉइंट आपको मिलेगा, सारे क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में पूछे गए होंगे। देखिए medieval india या फिर मध्यकालीन भारत की अगर हम लोग बात कर ले तो यहाँ पे आखिर हम लोग क्या पढ़ेंगे इसको देखना। मेनली हम लोग मध्यकालीन भारत का टाइम पीरियड आप जान लो, इसका टाइम पीरियड सबसे पहले देखो, इसका जो टाइम पीरियड होता है 712 से लेकर के 1707 एडी, मतलब एडी की बात हो गई, मतलब क्या ईसा मसीह के जन्म के बाद मध्यकालीन भारत का काल आता है। ठीक है, ईसा मसीह का जन्म हो गया था, उसके बाद का काल को हम लोग क्या कहते हैं, 712 साल के बाद, उसके जन्म के 712 साल के बाद के जन्म का जो काल होगा उसे हम क्या कहते हैं, मध्यकालीन भारत। सात सौ बारह से लेकर 1707 तक, मतलब 1000 साल का टाइम पीरियड ये होता है मध्यकालीन भारत का। और इस मध्यकालीन भारत में हम लोग मेनली पढ़ते क्या है, मुस्लिम जितने भी शासक होते हैं, मुस्लिम शासकों के द्वारा भारत में जो भी शासन चलाया जाता है, हम मेनली मध्यकालीन भारत में केवल वही पढ़ेंगे। जितने भी मुस्लिम शासक हुए हैं, जितने भी मुस्लिम, चाहे मोहम्मद कासिम की बात कर लो, गजनी की बात कर लो, तुगलक की बात कर लो, जो भी आपके शासक होंगे, हम लोग मेनली इस मध्यकालीन भारत में यही पढ़ेंगे। आपको पढ़ना होता है इसमें स्लैब डायनेस्टी आता है, दिल्ली सल्तनत हो जाता है, उसके अंदर ही स्लैब डायनेस्टी होती है, तुगलक डायनेस्टी होती है, उसके बाद आपकी लोधी डायनेस्टी होती है, खिलजी डायनेस्टी होती है, तो जितने भी मुस्लिम मुसलमानों के द्वारा, जितने भी मुस्लिम शासकों के द्वारा शासन जो किया गया भारत, उसके बारे में हम लोग मेनली इसमें पढ़ेंगे। तो वही चीज़ मैंने यहाँ लिख दिया है, मध्यकालीन भारत में हम लोग मुस्लिम शासक के द्वारा किए शासन काल के बारे में केवल पढ़ेंगे। मतलब एक हज़ार साल तक मुस्लिम शासक जो है हमारे भारत पर क्या किया था, शासन किया था, ठीक है। तो उसके बारे में हम लोग मेनली मध्यकालीन भारत में पढ़ते हैं। तो ये ओवरऑल आपका एक व्यू बन गया है कि आपको पढ़ना क्या मध्यकालीन भारत में, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाता है मध्यकालीन भारत से बन जो बनता है, दो क्वेश्चन आपके बनते हैं। वो दो क्वेश्चन देखिए क्या बनता है, और आप अब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन खोल के देख लेना। पूछा जाता है कि फाउंडर ऑफ इस्लाम किसे माना जाता है, जो इस्लाम धर्म का जो फाउंडर हम लोग किसे मानते हैं, तो वो जो उनका नाम आपको ऑप्शन में मिलेगा हजरत मोहम्मद साहब का नाम मिलेगा या फिर हजरत पैगंबर साहब, इन दोनों में से कोई भी एक नाम मिलेगा। मेनली आपको यही नाम मिलेगा, उनको ही पैगंबर भी कहा जाता था। हजरत मोहम्मद साहब जो थे फाउंडर ऑफ इस्लाम धर्म। इस्लाम धर्म के फाउंडर कौन है, तो हजरत मोहम्मद साहब जी थे। अब एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है कि हजरत मोहम्मद साहब जी थे कौन। देखिए, जो अल्लाह थे हमारे, जो अल्लाह थे उनके, हम ऐसा इतिहासकार बोलते हैं, ऐसा इतिहासकार बोलते हैं जो अल्लाह थे उनके लास्ट मैसेंजर जो थे हजरत मोहम्मद साहब जी ही थे। लास्ट मैसेंजर मतलब लास्ट दूत, जो अंतिम दूत थे वो कौन थे, हजरत मोहम्मद साहब थे। तो जो इस्लाम धर्म का फाउंडर किया या फिर इस्लाम धर्म का जो प्रचार प्रसार पूरे देश में, पूरे कंट्री में जो करने वाले हम लोग मानते हैं, किन्हें मानते हैं, तो हजरत मोहम्मद साहब। अब ये अकेले नहीं करते हैं इस्लाम धर्म का प्रचार, इनके द्वारा कई सारे उत्तराधिकारी आएंगे जो खलीफा पोस्ट, आगे बात करेंगे इसके बारे। तो पहला क्वेश्चन आपका हो गया फाउंडर ऑफ इस्लाम कौन, हजरत मोहम्मद साहब जी। <clears throat> ये इंपॉर्टेंट नहीं है आपके एग्जामिनेशन के लिए, लेकिन एक चीज़ यहाँ पे क्या आपको बताने के लिए मैंने लिखा, क्यों इनका जन्म 570 एडी में, मतलब ईसा मसीह के जन्म के 570 ईयर बाद, ये आपको पता कहाँ हुआ था, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, मक्का जो आपका सऊदी अरब में है। और इनकी मृत्यु जो होती है मदीना। अब ये मैं क्यों लिखा हूँ, देखिए ये पवित्र स्थान माना जाता है, जितने भी मुस्लिम लोग होते हैं, मुस्लिम भाई लोग जो होते हैं, उनके जो पवित्र स्थान, ये मक्का और मदीना को बहुत पवित्र स्थान मानते हैं, क्योंकि मक्का में जो होता है हजरत मोहम्मद साहब जी का जन्म होता है और ये जो इनकी जो मृत्यु होती है मदीना में होती है। तो आपको पता होगा जैसे कि एक सच्चा मुसलमान जो होता है, एक जो सच्चा मुसलमान होते हैं तो उनको पांच कुछ स्तंभ होते हैं, उनको फॉलो करना होता है, जिनमें से एक ये जो नियम हो या फिर कोई रूल्स बोलो जो फॉलो करनी होती है, क्या कि एक सच्चा मुसलमान वही होता है जो अपने जीवन काल में कम से कम एक बार जो होते हैं वो हज की यात्रा करेंगे ही। हज की यात्रा करना मतलब क्या कि या तो मक्का या मदीना, कहीं भी अपने जीवन काल में, पूरे जीवन काल में एक बार जरूर इसकी यात्रा करेंगे। ये बहुत ही पवित्र स्थान ये लोग इन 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 लोग के द्वारा माना जाता है, जितने भी मुस्लिम भाई हैं, ठीक है। तो इसी कारण माना जाता है क्योंकि मक्का में इनका जन्म होता है और मदीना में इनकी मृत्यु होती है। अब बात करते हैं इस्लाम धर्म की स्थापना कब हुई थी, कौन सी शताब्दी में हुई थी, तो सातवीं शताब्दी में इनका जन्म हुआ है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है इस्लाम धर्म की स्थापना कब हुई गई, तो सातवीं शताब्दी में। बहुत लोग कंफ्यूज होता है कि छठवीं शताब्दी ऑप्शन में आपको मिलेगा और आप बहुत लोग टिक करके आते हो, तो याद रखिएगा सातवीं शताब्दी में हुई है इस्लाम धर्म की स्थापना। अब बात करेंगे अरबों का आक्रमण, ठीक है।
अब हम लोग अरबों का आक्रमण अचानक ये आ कैसे जाता है इसको समझिएगा। जैसा अभी मैंने आपको बताया हज़रत मोहम्मद पैगंबर साहब जी का जो लास्ट दूत थे या फिर अंतिम मैसेंजर हुआ करते थे, अल्लाह के ऐसा इतिहासकार मानते हैं। तो इनका जो अब, अब ये क्या, क्या करते हैं, देखिए इनमें क्या होता है, इनका एक पोस्ट होता था, इनका जो एक पोस्ट होता है जिसका आपने कई बार किताबों में पढ़ा होगा, खलीफा नाम का, ठीक है। ये खलीफा होता क्या कि जो हज़रत मोहम्मद साहब जी थे, पैगंबर साहब जी जो थे, उनके एक उत्तराधिकारी होते थे। जैसे कि प्राइम मिनिस्टर है, प्राइम मिनिस्टर के नीचे वाले पोस्ट जैसे कि होम मिनिस्टर हो गए, आ, कोई फॉरेन मिनिस्टर हो गए, तो उनके जैसे कि उसी तरह से हज़रत मोहम्मद साहब के एक उत्तराधिकारी होते थे और वो उत्तराधिकारी को क्या कहा जाता था, खलीफा कहा जाता था। अब इन लोगों का काम क्या होता था कि इन लोगों को अब बताया गया था कि आप लोग जो है पूरे दुनिया में जो है इस्लाम धर्म का जो है आपको क्या करना है, प्रचार प्रसार करना है, और उसमें से एक जो कंट्री होता है हमारा भारत भी होता है, ठीक है। भारत में भी जो होता है प्रचार प्रसार करना होता है मुस्लिम धर्म का। तो इस प्रकार तो अब यहाँ पे देखोगे कि आक्रमण ये वर्ड कहाँ कैसे आ जाता है। देखिए क्या होता है कि जो इराक, आप जैसे कि आपने नाम सुना होगा इराक का, ठीक है। इराक यानी कि पहले जो कहा जाता था बगदाद प्लेस है, इसका क्वेश्चन एक पूछा जाता है कि बगदाद को या फिर इराक को, क्वेश्चन ये पूछा गया था आपसे, यहाँ पे मेंशन नहीं किया मैंने नोट्स में, इराक को का ओल्ड नेम क्या है, तो मेसोपोटामिया है, ये आपको याद रखना है। तो होता क्या है कि जो आपके, चलिए काफ़ी लंबा हो जाएगा, बस हम हम लोग सिंपल समझते हैं कि मोहम्मद बिन कासिम के बारे, ठीक है। देखिए मोहम्मद बिन कासिम कौन था इसका हम लोग समझ लेते हैं कि मोहम्मद बिन कासिम था कौन। आपका जो है बगदाद, मैंने अभी जो बताया इराक, इराक में क्या हुआ था, क्या होता था कि एक खलीफा थे, उमैयद खलीफा थे, ठीक है। उमैयद खलीफा जो थे खलीफा, उन खलीफा थे, खलीफा मतलब किनके खलीफा हो गए, हज़रत मोहम्मद साहब के खलीफा हो गए, कौन, उमैयद खलीफा। ये सब एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बस मैं बता रहा हूँ कि मोहम्मद बिन कासिम का आक्रमण क्यों करना पड़ा भारत पे। इसका रीज़न ये था कि जो खलीफा थे उमैयद खलीफट, उमैयद खलीफट के एक सूबेदार हुआ करते थे अल हजाज, ठीक है, अल हजाज। जब आप बुक पढ़ोगे तो आपको मिलेंगे अल हजाज हुआ करते थे, वे सूबेदार थे किसके, उमैयद खलीफट के। उमैयद खलीफट कौन थे, खलीफा थे किसके, हज़रत मोहम्मद साहब के। खलीफा क्या था, उत्तराधिकारी हुआ करता था हज़रत मोहम्मद साहब के। उत्तराधिकारी को हम लोग क्या करते थे, खलीफा कहते थे। तो अल हजाज जो थे क्या करते थे कि एक टाइम वो क्या करते थे कि उन लोग क्या करते थे, ट्रेड करते थे। सिंध जो आपका प्लेस पहले हुआ करता था भारत में, सिंध से क्या करते थे वो लोग ट्रेड करते थे। लेकिन एक बार क्या हुआ था कि भारत के दिल्ली में दाहिर नाम का एक शासक जो था रूलिंग कर रहा था भारत दिल्ली में, तो उसने क्या किया, एक बार इसके ट्रेड, जब ये लोग ट्रेड कर रहे थे अल हजाज, तो इन्होंने क्या किया, इनके जितने भी ट्रेड, जितनी भी संपत्ति तो उसको लूट कर वापस अपने दिल्ली में ले आए। तो अल हजाज ने दिल्ली आया और इनसे जो है रिक्वेस्ट की कि आप हमारी जितने भी संपत्ति लिए उसे वापस कर दो, लेकिन दाहिर जो है इसे वापस करने पे क्या करता है, मना कर देता है। इस बात के कारण ही क्या करता है, अल हजाज जो होती इसका बदला लेने के लिए ही मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद बिन कासिम मतलब जो है अल हजाज का जो था वो क्या था, कमांडर हुआ करता था, उसे जो होता है भारत भेजता है आक्रमण करने के लिए। इसलिए मोहम्मद बिन कासिम, अब एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट, मोहम्मद बिन कासिम को जो है भारत भेजा जाता है आक्रमण करने के लिए। तो पूछा जाता है पहला क्वेश्चन कि पहला मुसलमान कौन था, ठीक है, फर्स्ट पर्सन यानी कि फर्स्ट मुस्लिम कौन थे जो अरब से अरब से भारत पे आक्रमण किया, तो मोहम्मद बिन कासिम था। इसका टाइम पीरियड दो साल तक होता है, सात सौ बारह से लेकर सात सौ चौदह तक। दूसरा क्वेश्चन ये पूछा जाता है, इसने जब सिंध पे अटैक किया था उस समय भारत में कौन राज कर रहा था या फिर शासन कर रहा या रूलिंग कर रहा था, तो दिल्ली में कौन शासन कर रहा था, दाहिर शासन कर रहा था। ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, और उसे पराजित भी किया। नेक्स्ट जो आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इसने जो आपका मोहम्मद बिन कासिम जो भारत पे आक्रमण किया, दाहिर को हराया, तो उसने दिल्ली पे शासन किया और उसने क्या किया, इम्पोज किया, मतलब लागू क्या किया, जजिया कर, जजिया टैक्स। जजिया टैक्स क्या होता है इसके बारे में जान लो। देखिए जितने भी लोग दिल्ली में रह रहे थे वहाँ पे क्या किए, मोहम्मद बिन कासिम ने बोला सभी को कि आप जो है मुस्लिम धर्म का मुस्लिम धर्म को मुस्लिम धर्म को क्या कर लो, स्वीकार कर लो, अदरवाइज़ जो है जो जो लोग अगर उसे एक्सेप्ट नहीं करते हैं इस्लाम धर्म को, तो आपको क्या करना पड़ेगा, जजिया कर आपको दान कर मतलब जान पे करना होगा, जजिया कर पे, पे करना होगा। लेकिन उसमें से कुछ लोगों को एग्जेम्पशन थी, मतलब कि जो ब्राह्मण थे और जो विडोज़ थे और जो डिजेबल पर्सन थे उनको जो था जजिया टैक्स नहीं देना पड़ता था। और ब्राह्मण का अगर बात कर ले तो बहुत लोग वहाँ पे उस टाइम ब्राह्मण थे, इसलिए उन पर क्या था, जजिया टैक्स नहीं लगाया गया था। और इसमें कितना आपको टैक्स देना पड़ता था, आपने जितना इनकम है आपके इनकम का वन बाई थर्ड से लेकर के वन बाई टू तक आपको देना पड़ता, मतलब सौ रुपये आप कमा रहे हो तो थर्टी से लेकर के फिफ्टी रुपीज़ तक आपको क्या करना पड़ेगा, टैक्स पे करना पड़ेगा मोहम्मद बिन कासिम को, ठीक है। तो ये था आपका जजिया टैक्स। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा कि फर्स्ट मुस्लिम किसने था, कौन थे जो जजिया टैक्स को इम्पोज किया, तो वो कौन थे, मोहम्मद बिन कासिम। सिंध पे जब अटैक किया तो उसमें कौन शासन कर रहे थे, दाहिर। और फर्स्ट पर्सन कौन, जो मुस्लिम कौन थे जिसने भारत में अरब से अरब से भारत पे, याद रखिएगा अरब से भारत पर आक्रमण करने वाला फर्स्ट मुस्लिम कौन थे, तो मोहम्मद बिन कासिम था। और दूसरा इसने कौन सा कॉइन स्टार्ट किया, तो याद रखिएगा गोल्ड कॉइन। और जो क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा गया सीजीएल में कि गोल्ड कॉइन्स जो स्टार्ट किया गया था मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा, उसे और किस नाम से जानते हैं, तो दिरहम सिक्के के नाम से भी हम लोग जानते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अब हम लोग पढ़ेंगे तुर्क आक्रमण। शायद मुझे लग रहा है काफ़ी ज़्यादा डिटेल हो गया और वीडियो भी काफ़ी लंबा होते जा रहा है, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइए कि इतना डिटेल नहीं पढ़ना कि बस जितना पॉइंट एग्जामिनेशन में आए हो बस उसको ही मैं क्या करूँ, एक्सप्लेन कर दूँ। तो आप कमेंट सेक्शन में ये चीज़ हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। तुर्किश आक्रमण में हम लोग क्या पढ़ते हैं, पहला जो आपका आएगा ये आपका अरब आक्रमण हो गया फिनिश, यानी अरब आक्रमण से कौन आया था, मोहम्मद बिन कासिम आया था। अब तुर्किश आक्रमण में हम लोग पढ़ेंगे इंपॉर्टेंट महमूद महमूद गजनी के बारे। तो देखिए एक्चुअली था क्या कि गजनी डायनेस्टी, अफगानिस्तान में एक प्लेस है आपका गजनी, गजनी में जो है एक गजनी डायनेस्टी, गजनी वंश चल रहा था। गजनी पूछा जाता है क्वेश्चन आपसे कि founder of Ghazni dynasty, Ghazni वंश के फाउंडर कौन थे, तो अल्पतगिन थे। अल्पतगिन का एक स्लैब हुआ करता था, एक गुलाम हुआ करता था, मतलब उसका जो गुलाम था वो उनका नाम क्या था, सुबुदगिन। और सुबुदगिन का पुत्र ही वो कौन था, वो था मोहम्मद गजनी, महमूद गजनी था, ठीक है। याद रखिएगा कौन था महमूद गजनी, तो सुबुदगिन का पुत्र। सुबुदगिन कौन था, तो वो गुलाम था किसका, अल्पतगिन का। अल्पदीन जो है फाउंडर ऑफ गजनी वंश है, तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए।
अब महमूद गजनी का जो टाइम पीरियड चलता है ये सत्ताईस साल तक अब ये रूलिंग करेगा भारत पे, ठीक है। सत्ताईस साल तक, एक हज़ार से लेकर के एक हज़ार सत्ताईस ईयर ये आपका इंपॉर्टेंट है। जो ईयर मैं बोल दूँ आपके एग्जामिनेशन में पूछा गया तो वो आपको याद करना पड़ेगा। अब गजनी जो होता है आपका, ये जो गजनी है, लेकिन गजनी के बाद से पहले एक चीज़ मैं आपको बता दूं, सुबुदगिन जो है भारत पे इससे पहले आक्रमण कर, तुर्क पहले जो तुर्की से अगर देखिए क्वेश्चन पूछा जाता है कि पहले तुर्किस आक्रमण करने पहले तुर्किस इन्वेज इन्वेडर कौन था जिसने भारत पर आक्रमण किया, तो वो जो था आपका हम लोग बोलते हैं महमूद गजनी। लेकिन इससे पहले सुबुदगिन ने भी कई बार भारत के पेशावर, देखिए पेशावर जो अभी पाकिस्तान में, लेकिन पहले जो था भारत में हुआ करता था, वहाँ पे आक्रमण किया था। लेकिन सुबुदगिन हर बार हार जाता था क्योंकि पेशावर में जो भारत के शासक या जो जो रूलर था वो जो कौन था, जयपाल था, तो वो बार बार सुबुदगिन को हरा देता, इसलिए इसके युद्ध को कंसिडर नहीं करते हैं। तो क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि फर्स्ट आक्रमण, पहला आक्रमण भारत पे किस जो किया था, ठीक है, पहला आक्रमण जो भारत पे करने वाले कौन थे, महमूद गजनी थे। और वो ईयर आपसे पूछता है तो वो कौन सा ईयर था, वन थाउजेंड ए डी। और आप लोग में से बहुत लोग कंफ्यूज है कि वन थाउजेंड वन ए डी आप लोग टिक करके आते हो, क्योंकि ये बैटल ऑफ वाई वाहिंद जो हुआ था जिसमें आपको क्या करते हैं कि जयपाल सिंह को हरा दिया जाता है। लेकिन पहला आक्रमण अगर बोला जाए तो महमूद गजनी जो करता है वन थाउजेंड ए डी में, जिसमें क्या होता है कि जो गजनी के बीच होता है लड़ाई और किसके बीच लड़ाई होता है तो जयपाल के बीच होता है। जयपाल कौन है, जो भारत में शासन कर रहा था, कहाँ पे, पेशावर में। पेशावर पहले भारत में हुआ करता था। लेकिन इस युद्ध में कोई भी रिजल्ट आउट नहीं होता है, कोई भी रिजल्ट बाहर नहीं आती, ना तो जयपाल की जीत होती है ना तो आपकी गजनी की जीत होती है। तो फिर एक उसके एक साल के बाद, जैसे देखिए पहले क्या होता है कि सुबुदगिन गुलाम था तो वो वो जो गजनी का शासक बना, लेकिन इसके मृत्यु के बाद गजनी महमूद गजनी जो है गद्दी पर बैठता है। तो एक हज़ार एक, एक हज़ार ए डी में इसने आक्रमण किया, लेकिन कोई रिजल्ट आउट नहीं हुआ। उसके बाद जस्ट एक साल के बाद, एक साल के बाद ही उसने भारत पे अटैक करता है, पेशावर में अटैक करता है और जो है वो गजनी जीत हासिल करती है और उसे हरा, किसे हराता तो जयपाल को। तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि बैटल ऑफ वाहिंद किसके बीच हुआ था, तो जयपाल और गजनी के बीच। इसमें जीत किसकी होती है ये भी क्वेश्चन पूछा गया। गजनी में कब हुआ था, तो वन थाउजेंड वन ए डी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि कितने बार आक्रमण किया है महमूद गजनी ने, तो सत्रह बार भारत पे आक्रमण किया गया है। अब और एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बताऊं क्या क्वेश्चन पूछा गया था, ये एक इंपॉर्टेंट लाइन है। महमूद गजनी जो है हिंदुस्तान में प्रथम मुसलमान थे जिसने सुल्तान की उपाधि धारण की है। तो पूछा जाता है कि सीजीएल में ये पूछा गया क्वेश्चन कि प्रथम मुसलमान कौन है, ठीक है, जिसने सुल्तान की उपाधि धारण की है, तो वो गजनी ही है। देखिए एक एक पॉइंट जो मेंशन किया मैंने, सारे क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आए हुए और उसको मैं थोड़ा रिलेट कर दे रहा हूँ किस तरह से इतिहास का जो चीज़ें बताई ताकि आपको आसानी से समझ में आए कि आखिर महमूद गजनी आया कैसे भारत, क्यों आना पड़ा, क्यों आक्रमण करना पड़ा। अब ये जो है ये ईयर आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है एक हज़ार छः। एक्चुअली आपके यहाँ क्वेश्चन इस तरह से पूछा गया है, कई बार पूछा, और अभी ट्रेंड अगर देखो तो ट्रेंड पूछा जाता है, स्टैटिक जीके की हम लोग जो बात करते हैं पूछा जाता है इस तरह से कि क्या किया था महमूद गजनी ने, नगरकोट मंदिर को भी लूटा था उसने, वहाँ पे भी मंदिर को लूटा। तो क्वेश्चन इसलिए फेमस हो जाता है कि नगरकोट मंदिर कहाँ पे, तो हिमाचल प्रदेश पे है।
दूसरा एक मंदिर पूछा जाता है स्थानेश्वर मंदिर, तो ये कहाँ पे, तो हरियाणा पे, क्योंकि यहाँ पे भी अटैक किया आपका महमूद गजनी ने। नेक्स्ट एक हज़ार पच्चीस, एक हज़ार पच्चीस में मोस्ट फेमस जो अगर पूछ लेते हैं, अगर इंपॉर्टेंट आक्रमण बोले तो ये सोलहवीं सोल सिक्सटीन्थ नंबर की जो होती है लूट होती है गजनी के द्वारा, और ये कब की जाती है, एक हज़ार पच्चीस, और ये कहाँ पे होता है, तो सोमनाथ टेम्पल पे ये अटैक किया जाता है गजनी के द्वारा पे, तो ये इंपॉर्टेंट है। ये सोमनाथ का टेम्पल कहाँ पे, तो गुजरात में है। ये कौन सा अटैक था, सोलहवां नंबर का अटैक था। कब हुआ था, एक हज़ार पच्चीस में हुआ था। इस समय गुजरात पे, गुजरात में ये सोमनाथ मंदिर था, तो गुजरात का रूलर कौन था उस समय, तो भीम प्रथम थे, याद रखिएगा। अब देखिए प्रथम आप सुनते होंगे हिस्ट्री में, फिर द्वितीय सुनते होंगे, ऐसा इसलिए क्योंकि जो वहाँ पे राजा जो होते थे ना सेम नाम के मिल जाते। तो जैसे मेरा नाम अभिषेक है और भी किसी का नाम अभिषेक होगा, तो मैंने अपने को क्या कर दिया, अभिषेक वन बोल दिया, उन्होंने क्या किया अभिषेक टू बोल दिया। तो हम लोग जैसे टाइटल लगा देते कुमार, कोई प्रसाद, कोई जो भी दिस दैट. तो ये क्वेश्चन एक और पूछा जाता है कि भीम प्रथम जो तो किस वंश से, किस वंश के राजा थे, तो वो चालुक्य वंश के राजा थे। इतना क्वेश्चन आपको यहाँ से बनेगा। दूसरा जो क्वेश्चन आपको पूछा जाता है सोमनाथ मंदिर से ये कि भीम प्रथम सोमनाथ मंदिर को बनाया किसने, भीम प्रथम ने बनाया। कहाँ पे, गुजरात में। उस जब सोमनाथ मंदिर पर अटैक किया गया था तो गुजरात पे रूल कौन कर रहा था, भीम प्रथम ही कर रहे थे। एक क्वेश्चन और पूछा गया था कि आखिरी बार इस मंदिर सोमनाथ मंदिर का निर्माण किसने कराया था। मतलब देखिए कोई भी अगर उसमें रिकंस्ट्रक्शन का काम किया कराया गया था तो लास्ट टाइम जो कराया गया था कि इनके द्वारा सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा कराया गया था। नेक्स्ट कितना बार आक्रमण किया है, तो सत्रह बार आक्रमण किया था। लास्ट आक्रमण गजनी के द्वारा किनके ऊपर किया गया था, तो जाटों, जितने भी जाट थे उनके विरुद्ध किया गया था। ठीक है, तो इतना गजनी के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट था। और अब जो है कुछ इंपॉर्टेंट लेखक कवि हुआ करते थे गजनी के दरबार में, वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मोस्ट फेमस क्वेश्चन तो मैं बता दूँ। पहला जो था अल बेरूनी, ठीक है, अल बेरूनी जो थे इनके फेमस गजनी, जो मोहम्मद गजनी का जो दरबार हुआ करता था उनके कवि थे, उनके दरबार में ही रहते। तो इनके द्वारा एक किताब लिखा गया था, ये किताब पूछा जाता है किताब उल हिंद, किन किन मतलब किन के द्वारा लिखा गया था, तो अल बेरूनी के द्वारा लिखा गया था। अल बेरूनी कौन थे, तो गजनी के दरबार में एक फेमस कवि हुआ करते थे, एक राइटर हुआ करते थे। ये गजनी के साथ ही भारत आया था। तो आपसे एक क्वेश्चन और भी पूछा गया है, कई बार पूछा गया है एसएससी में और रेलवे के एग्जामिनेशन में कि जो भारत जब आया था गजनी, तो गजनी के साथ कौन आया था, तो गजनी के साथ कौन आया था, अल बेरूनी आया था। जो सुबुदगिन जब राज कर रहा था, सॉरी जब शासन कर रहा था, उसके मरने बाद गजनी बैठा, और जब गजनी भारत पर अटैक करने आया तो वो किसके साथ आया था, तो अल बेरूनी के साथ ही आया था। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया। और ये जो है काफ़ी फेमस राइटर थे, गजनी का जब शासनकाल चल रहा था उस समय जो फेमस, बहुत ही फेमस कवि हुआ करते थे अल बेरूनी। किताब उल हिंद बुक लिखा गया था इनके द्वारा। और ये जो इनको जो कहा, क्या कहा जाता है, इस किताब को भारत का दर्पण भी कहा जाता है, क्योंकि इसके बारे, भारत के बारे में काफ़ी चीज़ें आपको इसमें किताब में आपको मिलेगी, इसलिए इसे शीशा कहा जाता है, भारत का दर्पण कहा जाता है। और फेमस कवि जो उनके दरबार में हुए थे उताबी, फिरदौसी और वेहाकी। तो इनके द्वारा जो किताब नाम लिखा गया था, जो किताब लिखा गया था ये आपको याद होना चाहिए, चच चचनामा जो किताब लिखा गया था उताबी के द्वारा लिखा गया था, ये पूछा गया क्वेश्चन आपका। शाहनामा किताब किनके द्वारा लिखा गया था? फिरदौसी के द्वारा। और वेहाकी जो लिखा गया था आपका, कौन सी किताब लिखा गया था? तो तारीख़ सुबुतगिन। देखिए तारीख़ ए सुबुतगिन किताब लिखे गए थे वेहाकी के द्वारा। और ये जो किताब में आपको किसकी बायोग्राफी आपको मिलेगी? तो सुबुतगिन की बायोग्राफी मिलेगी देखने को। ये देखिए आप जो देख रहे होंगे सुबुतगिन, सुबुतगिन की बायोग्राफी इस किताब में मिलेगी। तो पूछा जाता है ऐसा भी कि तारीख़ ए सुबुत सुबुतगिन जो किताब है उसमें किसकी बायोग्राफी आपको मिलती है? तो सुबुतगिन की। तो आज इतना में ही हम लोग वीडियो एंड करेंगे, काफ़ी लंबी हो गई ये वीडियो। देखिए कैसा लगा वीडियो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर इस वे में आपको पढ़ना है या फिर इतना डिस्कशन नहीं चाहिए तो ये भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, क्योंकि मुझे काफ़ी डिस्कशन करना पड़ रहा तो मुझे भी एनर्जी लग रही है। और जितना आप जैसे कहोगे उस कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट कीजिएगा, और अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, और जो सजेशन हो ज़रूर दीजिएगा इसके रिगार्डिंग, ठीक है। और जितने भी JE NTPC CGL की तैयारी कर रहे काफ़ी इंपॉर्टेंट भाई, बहुत मेहनत से मैंने ये तैयार किया हूँ, नोट्स बनाया हूँ जो मैंने, ठीक है। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।